Hello, welcome to all. Hello, welcome to all. आ जाओ फटाफट। पिछले क्लास में हमने परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन की बात की थी, यह पढ़ाया कि परमुटेशन और पढ़ने का ऑब्जेक्टिव क्या है, राइट। सेकंड पॉइंट हमने ये आपको बतलाया था, हेलो मानव, कि परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में डिफरेंस क्या है, कब कहाँ कौन इस्तेमाल करते हैं। संजीव नमस्ते, खुश रहो बच्चा, जल्दी से फटाफट आ जाओ। तो हम लोगों ने वहाँ पर पढ़ा था कि परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में क्या डिफरेंस है, कब कहाँ कौन इस्तेमाल करते हैं। दो तरह का काउंटिंग थ्योरम का हमने इस्तेमाल किया था, मल्टीप्लिकेशन और एडिशन। हाँ गर्मी तो बहुत है, हमको भी पसीना आ रहा है, लेकिन पढ़ाना है तो मतलब पढ़ाना है, राइट। तो हम पढ़ाने से भाग नहीं सकते हैं, आप लोग भी जल्दी जल्दी जुट जाओ। हमने कुछ जो है फैक्टोरियल से रिलेटेड बातें किया था। प्रिंस जी खुश रहिए, विकास जी खुश रहिए। तो हमने इस सब से रिलेटेड बातें वहाँ पर बहुत किया था। फिर हमने सवाल पढ़ाया था कि फैक्टोरियल है एनपीआर, कि डिफरेंट से डिफरेंट का अगर अरेंजमेंट करना हो तो हम एनपीआर का इस्तेमाल करते हैं। एन टोटल थिंग्स है, आर जो है जिस, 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 जिसका अरेंजमेंट करना है वह आर है। उसमें कुछ पॉइंट्स भी लिखाया था और फैक्टोरियल को कैसे ब्रेक करते हैं इससे रिलेटेड भी सवाल का हमने जिक्र किया था। आज हम लोग कुछ क्वेश्चन करते हैं एनपीआर पर ही, लेकिन आज कुछ कंडीशनल सवाल को समझते हैं और उससे रिलेटेड सवाल आज हम बनाते हैं, ठीक है। देखिए कंडीशनल क्वेश्चन अभी हम एनपीआर में बता रहे हैं, सभी डिफरेंट है उसकी बात हम कर रहे हैं, लेकिन ये सारे कॉन्सेप्ट आगे भी इस्तेमाल होंगे। Number one question, find the total number of five digits number. Find the total number of five digits numbers.
Made by the given digits 0, 1, 2, 3, 4 and 5. Akash Kashyap, देखें कौन सा क्वेश्चन आपने भेजा है। ये अभी आएगा बेटा, अभी आया नहीं है। इस तरह का सवाल आगे अभी हम डिस्कस करेंगे। अभी इस तरह का क्वेश्चन आएगा आगे, अभी इसका कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे बेटा, तब हम वहां पर जवाब देंगे, राइट। शिवांशी सिंह, हेलो, दीपक, आदित्य, सबको। तो जीरो से लेके फाइव नंबर है और पांच डिजिट का नंबर बनाना है, ठीक है। नहीं, ये गलत है आंसर। अब ये बताता हूं, जब जीरो है तो जीरो से रिलेटेड सवाल हम कैसे सॉल्व करेंगे इसकी चर्चा हम आज करेंगे। इसको आप सीखिए। इस, इस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में बहुत पूछे जाते हैं। ये कंडीशनल सवाल है। कंडीशनल का मतलब क्या हुआ, आप पहले ही बात को समझिए। कोई नंबर है, इसको हम कहते हैं स्टार्टिंग पॉइंट, पहले ये बात समझ लीजिए, और ये है एंड पॉइंट। नंबर को हम लेफ्ट टू राइट पढ़ते हैं तो स्टार्टिंग से एंड, और अगर देखते हैं तो ये यूनिट प्लेस है, उसी तरह टेंस है, हंड्रेड है, थाउजेंड है, टेन थाउजेंड है। तो स्टार्टिंग पॉइंट बोलेंगे तो इसका मतलब है हम इस प्लेस की बात कर रहे हैं, एंड पॉइंट बोले तो हम इसकी बात कर रहे हैं, लेकिन यूनिट टेन हंड्रेड जैसे हम बोलेंगे ठीक उसी हिसाब से काम होगा, ठीक है।
अच्छा शिवासी है, सॉरी, थोड़ा इसमें छोटा छोटा अक्षर दिखाई पड़ता है इसलिए नाम पढ़ने में दिक्कत है। अभी भी आंसर गलत है। देखो तब जीरो रहे तो जीरो यहां पर नहीं हो सकता है स्टार्टिंग पॉइंट पर। पहली बात तो ये समझिए। मैं आपको बोलूं ये कितना डिजिट का नंबर है तो आप बोलोगे कि सर ये दो डिजिट का नंबर है, लेकिन ये कितना डिजिट का नंबर है तो ये तीन डिजिट का नंबर है। इसका मतलब यहां जीरो नहीं हो सकता है। तो इस तरह के सवाल को हम क्या बोलते हैं, कंडीशनल क्वेश्चन, कि यहां पर ये हो सकता है, यहां पर ये नहीं हो सकता है, तो कंडीशनल सवाल कहते हैं। और कंडीशनल सवाल को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, ये आप सीख लीजिए सभी बच्चे। एक तरीका क्या है कि आप कंडीशन को पहले सोच सकते हो या कंडीशन को बाद। पहले कॉन्सेप्ट को आप पकड़िए सभी बच्चे, जितना आप कॉन्सेप्ट को पकड़ोगे उतना आपके लिए आसान होगा। या तो आप कंडीशन को प्री कंसीडर कीजिए या बाद में कंसीडर कीजिए। किसी भी प्रॉब्लम का जब हम सोल्यूशन करते हैं बेटा, तो हमेशा कंडीशन को दो तरीके से ही कंसीडर करते हैं। कैसे? या तो आप कंडीशन पहले सोचते हो या तो कंडीशन आप बाद में सोचते हो। कोई आदमी कहे जिस रास्ते से जाओ आगे जाम लगा हुआ है, तो आदमी दो ढंग से उसका डिसीजन मेकिंग करता है। कोई आदमी कहता है चलो जाम लगा हुआ है आगे देखेंगे, वो उसी रास्ते से जाता है, वो कंडीशन बाद में देखेगा। एक है कि अच्छा जी जाम आएगा तो देखा जाएगा, वो वह कंडीशन पहले कंसीडर किया। और दूसरा तरीका अच्छा वो कंसीडर कर लेता है जाम है तो दूसरे तरफ से चला जाता है। तो आप कंडीशन को यदि प्री कंसीडर, दोनों तरीके से जानना जरूरी है। तो दोनों मैं बता रहा हूं और दोनों कॉन्सेप्ट पर आपका कमांड होना चाहिए। जितना दोनों कॉन्सेप्ट पर आपका कमांड होगा, सवाल आपका क्या होगा, आगे सवा, सवाल सॉल्व करने में आपको उतनी ही आसानी होगी, राइट। तो देखो दोनों कंडीशन को हम करते हैं। पहले हम फर्स्ट कंडीशन सोच रहे हैं, pre consideration of condition. Condition को अगर हम प्री कंसीडर करते हैं तो क्या करेंगे, प्रॉब्लम को दो पार्ट में बांट दीजिए। कहां पर जीरो नहीं हो सकता, स्टार्टिंग पॉइंट पर, तो इसको अलग सोचिए और बाकी को अलग सोचिए। यहां भरने के लिए आपके पास कितने डिजिट है, अगर डिजिट नहीं दिया हुआ है, आपको कहे फाइव डिजिट का नंबर बनाओ और डिजिट, डिजिट मेंशन नहीं है तो हमेशा आप जीरो से नाइन कंसीडर करोगे। ये बात आप समझ लीजिए सभी बच्चे। तो इसको भरने का क्या तरीका, जीरो नहीं आएगा तो जीरो के अलावा कौन है, ये पांच डिजिट है, तो पांच डिजिट है और आपको चाहिए कितना, एक डिजिट चाहिए। जो टोटल है यहां लिखेंगे, ये ध्यान रखिए, टोटल हमेशा यहां लिखते हैं और टोटल हमेशा हम यहाँ लिखते हैं, ध्यान रहे, और जितना का रिक्वायरमेंट है वो यहाँ पर लेते हैं, ये भी बात को ध्यान रखिए। तो आप क्या करेंगे, पाँच में से एक डिजिट लोगे, ये बात क्लियर है। अब एक डिजिट यहाँ पर आ गया, चूंकि रिपीट नहीं हो सकता, जो डिजिट यहाँ पर आ जाएगा वो इधर कंसीडर नहीं करेंगे। हाँ राहुल दीपक ठीक बोला आंसर। अब आपके पास क्या एक डिजिट आ गया यहाँ पर, अब जीरो लगा के, चूंकि जीरो इधर आ सकता है, तो अब आप कितना डिजिट बचा, छह में से एक यूज हो गया, तो अब बचा फिर पांच डिजिट। कितना चाहिए पांच में, एक दो तीन चार चाहिए, तो चार नीचे लिखिए। आपको पांच डिजिट का नंबर बनाना है, तो यहाँ पर वर्क दो पार्ट में हो गया। फिफ्थ प्लेस को हम अलग भर रहे हैं और रिमेनिंग प्लेस को हम क्या कर रहे हैं, अलग भर रहे हैं। गिनेंगे तो first place second unit ten hundred इधर से गिनते हैं। तो ये दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों करेंगे मल्टीप्लाई? ये चार प्लेस और ये एक प्लेस जब तक फिलअप नहीं होगा पांच डिजिट का नंबर नहीं बनेगा। तो टोटल नंबर कितना होगा, दोनों को मल्टीप्लाई करिए, five P one into five P four, five P one कितना हुआ फाइव, फाइव पी फोर क्या हुआ एक सौ बीस, तो टोटल आंसर कितना हो गया सिक्स हंड्रेड। ये सभी बच्चे समझ गए, राइट। तो प्रॉब्लम को अगर आप कंडीशन को प्री कंसीडर करते हो तो जो जिसके लिए कंडीशन है उसको अलग से सोचो और बाकी के लिए आप क्या करो, अलग से सोचो। जब आप ऐसा करोगे तब जाके बात बनेगी। ये हुआ कंडीशन को पहले सोचना। अब कंडीशन को हम बाद में सोच के सवाल को बनाते हैं, पोस्ट कंसीडरेशन। नंबर टू, ये ऑल्टरनेटिव है, दोनों जानिए। देखिए जब डिजिट्स आपका क्या हो, डिफरेंट हो, तो दोनों में से कैसे भी सॉल्व करो ठीक है, लेकिन जब आगे डिजिट रिपीट करेगा, क्या है सर बैकग्राउंड, कोई बात नहीं है, मैं दिखाई पड़ रहा हूं, कोई बात नहीं है, बैकग्राउंड रहने तो जैसा भी हो, मैं दिखना चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि हम दिख रहे हैं। क्लियर? अब देखिए कंडीशन को हम क्या करेंगे, बाद में सोचेंगे। कंडीशन को अगर आप क्या करते हैं, बाद में सोचते हैं, तो कैसे सवाल बनाएंगे।
पहले आप टोटल बना लीजिए, कहाँ पर जीरो आएगा कहाँ पर जीरो नहीं आएगा या भूल जाइए। पहले total number of five digit बनाइए, total number of five digits number. आपके पास छह डिजिट है तो छह में से पांच ले लिए, सिक्स पी फाइव को ब्रेक करोगे सेवन ट्वेंटी आएगा। अभी एक बात और बताते हैं बराबर में, अभी इसका वैल्यू लिखा है, लेकिन इसमें ऑल पॉसिबिलिटीज है। क्या जीरो यहां आ सकता है और जीरो यहां नहीं भी आ सकता है, तो ये ऑल पॉसिबिलिटीज में जीरो यहां कितना बार आएगा, जीरो को फिक्स कर दो। कोई भी डिजिट किसी प्लेस पर कितना बार आए अगर पूछे तो पहले उस डिजिट को उस प्लेस पर फिक्स कर दीजिए और बाकी डिजिट से बाकी प्लेस को अरेंज करो। तो ये आ गया एक से एक, वन पी वन वन, और बाकी आपके पास जीरो तो फिक्स हो गया, बाकी कितना बचा पाँच, फाइव पी फोर। तो ये माइनस होगा one into five P four, यानी ये हो गया एक सौ बीस। तो पहले आप टोटल निकाल लो, निकाल लिया सर, आप टोटल पहले निकाल लीजिए, निकाल लिया। जीरो यहाँ कितना बार आएगा, क्योंकि हमने ऑल पॉसिबिलिटीज लिया तो जीरो यहाँ आएगा, जीरो यहाँ आएगा तो चार डिजिट का नंबर बनेगा। और आपको कितना डिजिट के नंबर चाहिए, पांच डिजिट के नंबर चाहिए, राइट। तो आप क्या काम करोगे, आप काम करोगे कि जीरो यहाँ कितना आएगा तो जीरो इस प्लेस पर रख के बाकी प्लेस बाकी डिजिट अरेंज करके आप उसको क्या करोगे, माइनस कर दोगे। क्लियर है, राइट। एक क्वेश्चन इसमें हम दूसरा ये बढ़ाते हैं, find the total number of five digit numbers made by the given digits zero one two three four and five which are divisible by five, जो फाइव से डिविजिबल हो।
ठीक है, ये जो सवाल जो भेजा बच्चे ने क्वेश्चन भेजा है, इस तरह का सवाल अभी हम पढ़ाएंगे वन एंड मोर में। आगे जब कॉन्सेप्ट पढ़ाएंगे तब मैं बताऊंगा कि 31 कैसे आंसर आएगा। एक सवाल बच्चा व्हाट्सएप पर भेजा था, उस तरह का कॉन्सेप्ट अभी हमने पढ़ाया नहीं है, अभी पढ़ाएंगे। 5 डिजिट का नंबर बनाना है, which are divisible by 5। तो 5 से डिविजिबल के लिए क्या कंडीशन है? यहाँ पर दो कंडीशन है, ध्यान दीजिए। धनंजय खुश रहो, बहुत देर के बाद ज्वाइन किए। 5 डिजिट का नंबर बनाना है तो पहले 5 से डिविजिबल हो, तो यहां पर होना चाहिए यूनिट प्लेस को कितना होना चाहिए, 0 और 5 होना चाहिए। और दूसरा पॉइंट यह भी देखना है कि 0 यहां नहीं आना चाहिए। ये दोनों बात आपको समझना पड़ेगा। तो यहां पर दो कंडीशन है, पहले सोचेंगे 5 से डिविजिबल होना चाहिए और दूसरा पॉइंट हमको क्या सोचना है बेटा कि यहां पर 0 नहीं आना चाहिए। तो पहले यहां पर बनाइए, यहां पर क्या होना चाहिए, 2 से 1, 0 और 5 कितना टाइम आएगा। जो जहां पर कहे पॉसिबिलिटीज में वहां पर फिक्स करके सोचिए, 2 में से 1 आएगा, एक ही यहां पर जो नीचे लिखा है यही यूज हुआ है, ये पार्ट केवल, तो ये पार्ट आपने यूज किया है केवल, यानी एक डिजिट ही आपने इस्तेमाल किया है, तो बाकी एक अभी फ्री है। टोटल 6 डिजिट है, तो बाकी 5 में से कितना हो गया, 4। तो ये हो गया फाइव पी फोर। लेकिन यहां एक परेशानी है कि 2 से कोई एक आएगा तो जब यहां पर 5 होगा बेटा तो यहां 0 आ सकता है, तो यहां जब 5, क्योंकि 2 से एक आएगा 5, तो 0 यहां भी आ सकता है, लेकिन 0 यहां कब आएगा, जब यहां 5 होगा। 0 यहां आने में कोई परेशानी नहीं है, यहां आने में कोई परेशानी नहीं है, यहां आने में, यहां आने में परेशानी है। तो 5 जब यहां रहेगा तो 0 कितना बार आएगा, उस कंडीशन को माइनस करना होगा। तो 5 को यहीं फिक्स रखिए, इसको यहीं फिक्स रखिए, तो 2 डिजिट यूज हो गया, बाकी 6 है, तो 2 यूज हो गया तो कितना बचा, 4। 4 में से कितना चाहिए, 3। इस कंडीशन को आपको मारने, माइनस करना पड़ेगा।
इसको सॉल्व करोगे 120 गुना दो, 240 और ये 24, तो 216 हो गया आपका आंसर। क्लियर हो गया बात? पहले पांच पांच से डिविजेबल वाले का नंबर का आप बनाओगे। पांच से डिविजेबल वाले का कैसा बनाओगे? जीरो और फाइव रख दोगे, पहले आप उसके आधार पर बनाओगे ये। फिर सोचिए क्या यहाँ जीरो आ सकता है? आ सकता है, क्योंकि यहाँ जब फाइव रहेगा जीरो यहाँ आ सकता है। तो यहाँ फाइव फिक्स रखिए, जीरो यहाँ रख के उस कंडीशन को माइनस कर दीजिए। कंडीशन आ गया समझ में? यस या नो जल्दी जवाब लिखो। आ गया समझ में? आज पंखा बंद करके सोने का दिन, दिन है। आज जो पंखा बंद करके सोओगे आज ज्ञान की प्राप्ति सबको हो जाएगा। आ रहा है समझ में सबको? कोई कठिनाई किसी को? जल्दी जल्दी बताओ, यस या नो में जवाब दो। नंबर थर्ड क्वेश्चन, कुछ समझ नहीं, एक बार रिपीट कर दीजिए। बेटा इससे पांच डिजिट का नंबर बनाना है जो पांच से डिविजिबल हो। तो पांच से डिविजिबल के लिए यहां पर क्या होना चाहिए? जीरो और पांच। तो पहले यहां जीरो और पांच रख के बनाइए, दो में से एक आएगा, एक आ गया, यूज कर लिया, टोटल छह डिजिट है, तो पांच, पांच में से कितना चाहिए? चार। तो टोटल नंबर ये बना, ये बन गया। लेकिन क्या यहाँ जीरो आ सकता है? यहाँ दो में से एक आया है तो जीरो आ सकता है, इस प्लेस पर जीरो आ सकता है। जब भी जीरो यहाँ पर रहे, एक बार जरूर सोचना है कि जीरो यहाँ आ सकता है या नहीं आ सकता है, उस कंडीशन को माइनस करना पड़ेगा। तो जीरो कब आएगा? जब यहाँ पांच रहेगा। तो यहाँ पर पांच कीजिए और यहाँ पर जीरो फिक्स कीजिए, ये दोनों फिक्स हो गया। तो बाकी कितना? जीरो और फाइव को हटा दीजिए तो चार डिजिट बचा, चार में से तीन, ये तो एक ही एक तरीका ही हुआ। इस कंडीशन को माइनस कर दो। आया बात समझ में विकास? इसमें दो कंडीशन क्यों लिखा है? दो कंडीशन इसलिए यहां पर हुआ बेटा कि पहले नंबर पांच से डिविजिबल होना चाहिए, ये सोचेंगे। दूसरा जीरो भी है तो जीरो यहां आएगा तो चार डिजिट का नंबर बनेगा और आपको पांच डिजिट का नंबर बनाना है, इसलिए पहले पांच से डिविजिबल वाला टोटल निकालिए और जब जीरो यहाँ आएगा तो उस कंडीशन को माइनस कीजिए, क्योंकि जीरो यहाँ आने से चार डिजिट का नंबर बनेगा और आपको पांच डिजिट का नंबर बनाना है। आया विकास जी समझ में? आया समझ में? मैं पानी पीऊं तब तक यस या नो में जवाब दीजिए।
Question number three, find the total number. विकास आया समझ में? बाकी सबको आ गया? शिवाशिव सिंह सर एक्सप्लेन कर दीजिए एक बार फिर से। जी पहले टोटल निकालो। यहां कह रहा है नंबर पांच से डिविजिबल है, तो पांच से डिविजिबल वाले का टोटल कंडीशन निकालिए। पांच से डिविजिबल में यूनिट प्लेस पर क्या होना चाहिए? जीरो और पांच होना चाहिए। ये फिर से समझो, जीरो वन टू थ्री नंबर कह रहा है पांच से डिविजिबल हो और पांच डिजिट का ही नंबर बनना चाहिए। दूसरा भी कंडीशन है कि फाइव डिजिट का नंबर बनाना है और पांच से डिविजिबल है। तो फाइव डिजिट का पहले तो ये सोचो कि नंबर पांच से डिविजिबल होना चाहिए, तो यहाँ क्या होना चाहिए? जीरो और पांच। यूनिट प्लेस पर जीरो और पांच होता है तभी तो दो पांच से डिवाइड होगा, ये तो फंडामेंटल रूल है। तो दो से कोई एक लिया, राइट, एक यहां पर यूज हो गया डिजिट, चाहे यहां जीरो आएगा या पांच आएगा, दोनों एक साथ तो नहीं आएगा ना। बाकी पांच में से चार इधर आएगा, ये बात को आप समझिए। तो टोटल नंबर ये बना। तो ये पांच डिजिट का नंबर है या नहीं है? ये जीरो भी तो है, तो जीरो को तो सोचना पड़ेगा कि जीरो यहाँ आ सकता है कि नहीं आ सकता है, क्योंकि जीरो अगर यहाँ इस नंबर में अगर जीरो यहाँ पर है पॉसिबल तो, तो चार डिजिट का नंबर बनेगा और हमको पांच डिजिट का नंबर बनाना है, तो जीरो वाला कंडीशन को हटाना पड़ेगा। तो एक बार जो है यहाँ पर अगर जीरो हो तो एक बार जीरो खींच के यहाँ लाइए कि यहाँ पर पा-, देखो दो में से कोई एक हो तो यहाँ पर पांच रहेगा तो जीरो इस पांच में शामिल है, तो यहाँ पर भी आ सकता है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। उस एक कंडीशन को माइनस करना होगा। यहाँ जीरो रख के यहाँ एक ये फिलअप हो गया एक, बाकी चार डिजिट बचे हुए हैं, चार से तीन, इस कंडीशन को माइनस करेंगे। बात आया समझ में विकास?
मैं सर पहले टोटल में कंडीशन है फिर माइनस। टोटल तो हमने पांच से डिविजिबल बनाया, क्योंकि जीरो था तो यहाँ जीरो आएगा तो चार डिजिट का नंबर बनेगा, और हमको पांच डिजिट का नंबर बनाना है तो उसको तो एक बार माइनस करना ही पड़ेगा ना। आ गया बात समझ में? क्लियर सबको? क्वेश्चन नंबर थ्री, हमेशा याद रखिए जब भी जीरो रहे तो पहले जो कंडीशन का है वो बनाइए, पांच से डिविजिबल बना लीजिए, और एक बार जीरो के बारे में यहां सोचिए कि जीरो आ सकता है तो जीरो को रख के उस कंडीशन को माइनस कीजिए। क्लियर? जीरो वन तनिषी आ गया समझ में आपको? क्वेश्चन नंबर थ्री लिखिए। जैसे एक क्वेश्चन बनाते हैं, find the total number of five digits even number made by the given digits zero one two three four and five. Even number बनाना है तो इवन नंबर बनाने के लिए फिर सोचिए, पहले इवन नंबर और फिर जीरो वाला सोचना है। जब भी जीरो रहे जरूर सोचना है, जीरो नहीं रहे तब तो आप हीरो ही बन गए। फिर क्या सोचना है? जीरो कब कब यहाँ पर इवन कब होगा? जब जीरो टू या फोर रहेगा कोई इवन डिजिट। इवन डिजिट हमारे पास तीन है, कोई भी डिजिट अगर मेंशन नहीं हो तो जीरो से नाइन कंसीडर करते हैं, ये बात आप समझ लीजिए। तो जीरो टू फोर हुआ, तीन से एक, जो नीचे लिखे वही यूज किया मैंने, एक डिजिट यूज किया और टोटल कितना डिजिट है? छः, तो एक यूज हो गया तो बाकी पांच में से चार, एक दो तीन चार, कितना नंबर बना? ये तो इवन नंबर बना, लेकिन आपको पांच डिजिट का इवन नंबर बनाना है। यहां पर तीन से एक आया तो जीरो यहां आने की संभावना है, तो जीरो को उठा के यहां लाइए।
यहाँ पर टू और फोर रहेगा, यहाँ जीरो। तो जब यहाँ टू और फोर रहेगा तो जीरो इसमें शामिल है, तो जीरो यहाँ कितना बार आएगा, तो टू फोर तो यहीं रहेगा, और जीरो को यहाँ रख के इस कंडीशन को माइनस कीजिए। वन पी वन वन एक प्लेस हो गया, टू पी वन ये यहाँ पर देखिए दो डिजिट आपने यूज कर लिया दो प्लेस में, तो फोर पी थ्री इस कंडीशन को माइनस कर दीजिए, one into four P three into two P one कर लोगे minus, three P one three तीन सौ साठ एक सौ बीस होता है, चौबीस गुना दो फोर्टी एट, तीन सौ बारह हो गया आंसर। आया समझ में? तो पहले इवन नंबर बनाइए, जीरो है तो जीरो वाले कंडीशन को आप माइनस कीजिए। ये चौथा नंबर, तीसरा नंबर सवाल आप समझ में आ गया सबको? यस या नो में जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर चार, find the total number of between 300 to 3000 made by the given digits. आपको क्या करना है कि 300 से 3000 के बीच का नंबर बनाना है। अभी तक जितना सवाल बना रहे थे उसमें यह क्लियर था कि कितना डिजिट का नंबर बनाना है। जब भी कोई सवाल हम बनाते हैं और डिजिट से रिलेटेड, नंबर से रिलेटेड सवाल हो, तो पहले यह सोचते हैं कि हमको कितना डिजिट का नंबर बनाना है, इस बात को पहले सोचते हैं। अगर नहीं दिया हुआ है तो सोचना पड़ेगा। तो 300 से 3000 के बीच का नंबर बनाना है, तो सोचो या तो वह 3 डिजिट का नंबर होगा या तो 4 डिजिट का नंबर होगा। 300 से लेके 999 तक 3 डिजिट और 1000 से लेके 3000 तक 4 डिजिट। तो आपको 3 डिजिट और 4 डिजिट दोनों नंबर को बनाना है, लेकिन जब भी आप बनाओगे तो ये ध्यान रखना है कि इसके बीच होना चाहिए, राइट। तो कैसे सोचेंगे, सोचने का क्या तरीका होगा?
हमारे पास डिजिट क्या क्या है? Zero one two three four five है। नंबर तीन सौ से तीन हजार के बीच बनाना है, तो ये दिमाग में होना चाहिए। पहले मैं लिख दूं, ये दिमाग में होना चाहिए, एग्जामिनेशन में लिखने की जरूरत नहीं। एग्जामिनेशन में तो मानचित्र बनाएंगे और ऐड करके लिख देंगे। दी नंबर, आपको परमुटेशन कॉम्बिनेशन में कॉन्सेप्ट डेवलप करना पड़ेगा, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है। अन्य परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनाने वाले कोई शॉर्टकट बाबा आते हैं यूट्यूब पर, एक आध सवाल कोई बता दिया तो बता दिया, लेकिन इसमें शॉर्टकट काम चलता नहीं है, आपको डटना पड़ेगा। The number between 300 to 3000 are either 3 digits और 4 डिजिट्स नंबर। ध्यान दो, या तो वह 3 डिजिट के नंबर हो गए या तो 4 डिजिट का। तो 3 डिजिट का नंबर हमको अलग बनाना पड़ेगा, 4 डिजिट का नंबर अलग बनाना पड़ेगा, फिर दोनों को ऐड करना पड़ेगा। इस बात को आप समझ लीजिए, ठीक है। तो हम 3 डिजिट नंबर के बारे में बात करते हैं। 3 डिजिट्स नंबर, यहां ध्यान रखिए, 300 से 3000 के बीच बनाना है। तो 3 डिजिट का कोई भी नंबर बनाओगे तो वह हमेशा 300 से बड़ा, सॉरी 3000 से छोटा होगा। 3 डिजिट का नंबर 300 से 3000 से तो बड़ा हो ही नहीं सकता, तो 3 डिजिट का नंबर 3000 से छोटा होगा। तो इसके बारे में हमको नहीं सोचना है, 300 से 3000 के बीच बनाना है। तो जब हम 3 डिजिट का नंबर बना रहे हैं तो इसके बारे में नहीं सोचना है, इस लिमिट के बारे में हमको नहीं सोचना है, इसके बारे में सोचना है कि भाई 300 से बड़ा कैसे बनेगा। तो यहां पर वह नंबर 3 या 3 से ग्रेटर आना चाहिए, 300 में 3 या 3 से ग्रेटर। तो 3 या 3 से ग्रेटर कौन कौन डिजिट है? 3, 4 और 5। तुम कहोगे सर 300 से 3000 के बीच बनाना है तो 300 भी तो हो सकता था, नहीं, दो दो जीरो कहां से लाओगे? हमारे पास जीरो एक ही है, हमारे पास जीरो क्या है? एक है। तो जब जीरो हमारे पास बेटा एक है तो 301 मिनिमम बनेगा, 300 तो बन नहीं सकता। तो चलो यहां पर भर दिया हमने थ्री पी वन, 3 में से कोई एक चाहिए, एक आ गया, 6 में एक डिजिट यूज हुआ है और आपके पास कितना है? 6 डिजिट है, तो 6 में से सॉरी 5 बच गया, तो 5 में अब कितना चाहिए? 2।
तो तीन डिजिट का कितना नंबर बना आपके पास? Three P one into five P two. Three P one हुआ आपका कितना? थ्री और बीस, सिक्सटी हो गया। अब यहाँ सोचिए, क्या जीरो यहाँ आ सकता है? नहीं आ सकता है। हमने इधर ही पहले भरना स्टार्ट किया है। तो जब तुम इधर ही भरना पहले स्टार्ट कर दिए बेटा, तो जीरो के लिए तो कोई स्कोप बचा ही नहीं, इसलिए जीरो यहाँ आने का कोई बात हो ही नहीं सकता। क्लियर? अब चार डिजिट का नंबर सोचिए। चार डिजिट का कोई भी नंबर आप बनाओगे बेटा तो वह तीन सौ से बड़ा होगा। चार डिजिट का नंबर कभी तीन सौ से छोटा हो सकता है? नहीं हो सकता। तो जब आप चार डिजिट का नंबर बनाओगे तो इसके बारे में सोचना ही नहीं है आपको, केवल यह सोचना है कि इससे छोटा होना चाहिए तो उससे छोटा बनाइए। तीन हजार से छोटा बनाने के लिए क्या चाहिए? तीन से छोटा डिजिट चाहिए। तो तीन से छोटा डिजिट कौन है? वन और टू, तीन तो हो ही नहीं सकता। यहाँ भी जीरो आने का पॉसिबिलिटीज नहीं है, क्योंकि हम स्टार्टिंग प्लेस पर ही पहले भर रहे हैं। यहाँ दो से एक, एक आ गया, बाकी पाँच से चार, तो ये कितना हो गया? Two P one into five P four, एक सौ बीस, दो सौ चालीस। तो साठ ये हो गए और दो सौ चालीस ये हो गए, तो टोटल कितना हो गया? तीन सौ नंबर बनेंगे जो तीन सौ से तीन हजार के बीच हो गए। आ गया समझ में सबको बेटा? क्लियर हो गया? तो ये कंडीशन आपने समझ लिया सभी बच्चों ने? कोई दिक्कत हो तो बोलो। एक सवाल और बता रहा हूं, this is the last question today. बस कंडीशनल खत्म हो जाएगा और एनपीआर खत्म हो जाएगा। आ गया समझ में ये पॉइंट सबको? यस या नो में जवाब दीजिए जी। सारे बच्चे जो वीडियो यूट्यूब पर ये देखते हैं, अपने अपने फेसबुक पर भी जो है इसको शेयर कर दिया कीजिए, दूसरे बच्चों के भी काम आ जाएंगे बेटा। जो फेसबुक नहीं करते हो, कोई और बुक करते हो, वहां पर कर दो। फाइव पी थ्री नहीं आएगा मतलब, हाँ एक दो तीन, फाइव पी थ्री होगा, सॉरी ये थोड़ा गड़बड़ हो गया। फाइव पी थ्री कर लो इसको, ये तीन प्लेस ही है, ये एक सौ बीस हो गया, टोटल एक सौ अस्सी, राइट।
आकाश बेटा, अभी तो मैं बताया है कि आपने जो क्वेश्चन भेजा है वह क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट अभी आगे पढ़ाएँगे, अभी कॉम्बिनेशन में वो कॉन्सेप्ट आएगा, टू पर पावर फाइव माइनस वन, ठीक है, थर्टी वन उसका आंसर होगा, लेकिन वो अभी नहीं, अभी थोड़ा सिलेक्शन जब पढ़ाएँगे तब वहाँ पर आएगा, वहाँ वन एंड मोर का कंडीशन होगा, अभी नहीं होगा वो, वो भी आपको मैं बताऊँगा वहाँ पर। समझ गए अंकुर? आपने जो सवाल भेजा था इस पर, उसका कॉन्सेप्ट अभी पढ़ाया नहीं है, पढ़ाऊँगा तो मैं बता दूँगा आपको। अंकुर, आगे बात समझ में आया सबको? क्वेश्चन है find total number of five digits number. Facebook, Instagram जो जो आप यूज करते हो तो ये सब चैनल पर आप इसको आप फॉरवर्ड कर सकते हैं, उस पर फॉरवर्ड कर देंगे दूसरे बच्चों को भी। जी एक सौ अस्सी होगा, दूसरे बच्चों का भी क्या होगा, भला हो जाएगा, आपका भी काम हो जाएगा। दो तीन चैप्टर और है, उस चैप्टर के बाद हम लोग जो है कुछ सवाल एक्स्ट्रा भी पढ़ेंगे, जानेंगे, उसके लिए हम लोग चलाएँगे कुछ एक्स्ट्रा सवाल, कुछ सैंपल पेपर्स हम लोग चलाएँगे काम। लेकिन सैंपल पेपर पढ़ाने में आप लोगों को थोड़ा डोनेशन देना पड़ेगा, क्योंकि सैंपल पेपर छपवाना पड़ता है। सर्कुलर अरेंजमेंट भी होगा बेटा, आज पहले एनपीआर आज ख़त्म करते हैं, और नेक्स्ट क्लास जो कल पढ़ाएँगे तीन बजे से, उसमें आपको पूरा परमुटेशन का पार्ट कल ख़त्म हो जाएगा। कल उसमें सर्कुलर पढ़ाएँगे, अभी ये भी कंडीशन है कि रिपीट होगा तो क्या होगा, ये सारी बातों की चर्चा करेंगे हम लोग। Find the total number of five digit numbers greater than twenty three thousand, वो भी होगा। बीस जून के बाद टेस्ट की बात करते हैं। ज़्यादा डोनेशन नहीं लेंगे, पाँच सौ रुपया लेंगे सबसे, ज़्यादा नहीं, इतना का डोनेशन लेंगे सबसे, इससे, ठीक है। तब सैंपल पेपर भी पढ़ाएँगे।
Made by the given digits 0 1 2 3 4 and 5. नहीं, जितना नहीं बोलना है, जितना खर्चा आएगा उतना ही हम बोलेंगे। ये टॉपर वाला तो दे नहीं रहा है, तो, तो खर्चा आपको करना पड़ेगा, तब हम थोड़ा सहयोग कर सकते हैं। लॉकडाउन में देखो सारे टॉपर वाले तो हमको भगा दिए, देखो घर से क्लास ले रहा है। सॉरी, ऐसे मजाक कर रहा हूँ। तो 23,000 से ग्रेटर आपको चाहिए। 500 के डोनेशन में कितने लोग? ओ हो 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 हो, 500 के डोनेशन तो 5 लाख हो गया बेटा, इतना नहीं चाहिए। 23,000 से ग्रेटर बनाना है 5 डिजिट का नंबर। इसके लिए कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूं, सभी बच्चे ध्यान से पढ़िए। देखो 20,000 से ग्रेटर बनाना हो तो आसान है, यहां 2 या 2 से ग्रेटर डिजिट रख देंगे, काम हो जाएगा। लेकिन 23,000 से बढ़ाना हो, देखो आपको 2 डिजिट तक ही देगा, जितना मैक्सिमम होगा। अगर 2 डिजिट है तो 2 कंडीशन में सवाल आपको बनाना होगा, दो, दो स्टेप में। 23,500 रहेगा तो 3 स्टेप में सवाल आपको बनाने पड़ेंगे। तो आपको ये 2 स्टेप्स में क्वेश्चन बनाने पड़ेंगे। देखो 2 के आगे कंडीशन है 3, तो 2 वाला आप बाद में सोचिए, क्योंकि 2 के आगे 3 या 3 से बड़ा होगा तभी 23,000 से ग्रेटर होगा। तभी 2 के बारे में हम नहीं सोचते हैं, 2 से ग्रेटर डिजिट के बारे में सोचते हैं। कई बच्चे ऐसे बनाते हैं सवाल, आप क्या सोच रहे हैं मैं उनको गलतफहमी दूर कर दूं। कई बच्चे सोचते हैं यहाँ 2 3 4 5 फिर 3 4 5, इसमें गलती क्या है सोचना है मैं वो बता रहा हूं। पहले तो यहाँ 3 है तो यहाँ 3 कैसे फिर आएगा 2 बार, ये बात गलत हो जाएगी, रिपीट नहीं कर सकता है। दूसरा बात है यहाँ पर 3 रहेगा तो यहाँ पर तो 0 आने से भी 23,000 से बड़ा हो जाएगा, तो वो तो नंबर काउंट हुआ ही नहीं। इसलिए ऐसा जो सोचते हैं वो गलत सोचते हैं।
तो सही कैसे सोचेंगे यार देखिए, दो से ग्रेटर डिजिट को पहले सोचिए। फर्स्ट कंडीशन दो से ग्रेटर डिजिट, दो से ग्रेटर डिजिट कौन कौन है देखिए, तीन चार और पांच। चूंकि तेईस हजार से ग्रेटर बनाना है तो दो से ग्रेटर डिजिट यहां पर जब रखोगे तो इधर कोई भी डिजिट होगा वह ट्वेंटी थ्री थाउजेंड से ग्रेटर बनेगा। तो थ्री से एक, बाकी एक दो तीन चार पांच चाहिए, पांच में से चार, चूंकि एक यहां यूज कर लिया, टोटल छह डिजिट है। तो इस तरह के सवाल एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। तो three P one into five P four कितना हो गया, तीन हो गया और एक सौ बीस, तो तीन सौ साठ हो गया। ठीक है, अंकुर दो सौ सोलह आंसर नहीं, तीन सौ साठ तो यही हो गया, तो दो सौ सोलह कैसे होगा आंसर? आप तो गड़बड़ कर दिए। अब दो वाला भी सोचते हैं कि यहां पर अगर दो रहेगा, क्योंकि दो वाला अभी सोचा नहीं, तो यहां थ्री फोर फाइव होना जरूरी है, तभी बात बनेगी। तो यहां one P one, three P one, दो डिजिट यूज हो गया, चार बचा, चार में से तीन, ये पोजीशन में कितना हुआ, ये हो गया बहत्तर। अब जोड़ दीजिए जी टोटल, तब हो गया चार सौ बत्तीस। अरे अच्छा है दीप, दीप ज्ञान शाला, ओहो, तो चार सौ बत्तीस हो गए आंसर। तो दो से ग्रेटर वाला अलग सोचेंगे और दो वाला अलग सोचेंगे। तो जितना डिजिट रहेगा ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, आपको मैक्सिमम दो डिजिट तक ही पूछेगा, तो आपको उतना केस बना के तब सवाल को सॉल्व करना होगा। अगर रिपीट, यहां पर तो रिपीट नहीं होता, अगर रिपीटेशन अलाउड हो तो, रिपीटेशन अलाउड में एनपीआर नहीं लगता। एक क्वेश्चन मैं इनका बता दूं, एक क्वेश्चन और, फिर राम कथा को विश्राम देंगे।
यहाँ फोर पी थ्री होगा बेटा, एक डिजिट इसमें आ गया और एक डिजिट तो दो डिजिट आ गया, तो बाकी चार ही बचेगा ना, तो चार में से तीन, समझ गए? हाँ ये गड़बड़ कर दिया ना तुम लोग। अब देखिए क्वेश्चन एक और, find the total number five digit numbers made by the given digits 0 1 2 3 when repetition is allowed. नहीं, डायरेक्ट नहीं बनेगा, जितना डिजिट रहेगा ट्वेंटी थाउजेंड रहेगा तो एक स्टेप में बन जाएगा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रहेगा तो दो स्टेप में सवाल बनाने पड़ेंगे, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहेगा तो तीन स्टेप में सवाल बनेगा, लेकिन आपको मैक्सिमम दो स्टेप का ही सवाल पूछा जाएगा। समझ गए दीप? इसका कोई ट्रिक इसलिए नहीं है बेटा कि यह जो है लॉजिकल सवाल है, ये लॉजिक आप कभी भी बदल सकते हैं। तो ट्रिक तो है कि एक सर्टेन परसेप्शन होगा तब उसी पर चलेगा। यहाँ सर्टेन नहीं है, यहाँ काम करने के कितने भी तरीके हैं, तो थोड़ा भी आप लॉजिक बदल दीजिए तो तरीका बदल जाएगा, तो ट्रिक काम नहीं करता है। यहाँ पर कॉन्सेप्ट काम करता है, कॉन्सेप्ट रहेगा सवाल बनेगा। व्हेन रेपिटेशन इज अलाउड, अब रेपिटेशन अलाउड जब तक ना लिखा हो तब तक नहीं वो हम समझेंगे, और रेपिटेशन अगर अलाउड लिखा हुआ है तभी रेपिटेशन की बात हम करेंगे, राइट। तो रेपिटेशन अगर अलाउड हो तब डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगता है। सभी प्लेस को अलग अलग सोचिए, यहाँ जीरो नहीं हो सकता है तो इसको भरने का पांच तरीका, बाकी ईच प्लेस को भरने का छह तरीका। रिपिटेशन अलाउड है, कोई भी डिजिट कितना ही बार आ सकता है, तो इसको भरने का तरीका पांच, चूंकि जीरो नहीं आ सकता है, हमको पांच डिजिट का नंबर बनाना है, बाकी ईच प्लेस भरने का तरीका छः, तो टोटल कितना हो गया, या मल्टीप्लाई कर दो, हो गया आंसर, राइट।
आज के लिए बस इतना ही। कल हम लोग तीन बजे फिर मिलेंगे, साढ़े तीन बजे, sorry three thirty P M, three thirty P M जब हम मिलेंगे तो कल हम इसको पूरा परमुटेशन को ख़त्म कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही। आप विश्राम लेते हैं, ठीक है। कल हम लोग नए उत्साह के साथ मिलेंगे। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग जो है इसको ज़रूर फेसबुक जो चलाते हैं, फेसबुक इंस्टाग्राम सब पर ज़रा शेयर कीजिए, ठीक है। ये काम आपको आप सभी बच्चों को के लिए है कि आप सभी करेंगे, सभी लोगों के पास हम थोड़ा पहुंचेंगे, तभी जाके बात आगे बनेगी, ठीक है। Okay, bye bye, bye and good night all of you with sweet dream. Okay.